ओम शांति। आज 27 सितंबर 2022 है। आज बाबा की मुरली हम सभी ने सुनी और हम सभी ने जाना कि कैसे हम बच्चे बाबा की माला का मणका बन रहे हैं। बाबा ने कहा, ऐसा बन पाना ये अहो सौभाग्य है। भगवान का बनना, उनके परिवार का बनना, ये सौभाग्य हम बच्चों को संगम पर ही मिलता है। तो आज भी बाबा ने हमें अव्यक्त इशारों के अंदर यही बात बताई है कि ये प्रभु परिवार कितना उत्तम है। तो आइए जानते हैं वो मर्यादाएं जो हमें प्रभु परिवार का बनाए रखती हैं और इस प्रभु परिवार की क्या विशेषताएं हैं। युग परिवर्तन होने से दुख के संसार से सुखों के संस्कार में आ गए, साधारण आत्मा से पुरुषोत्तम बन गए। प्रभु परिवार में आना अर्थात जन्म जन्मांतर के लिए तकदीर की लकीर श्रेष्ठ बन जाना। प्रभु परिवार अर्थात वार से परे हो गए। कभी भी प्रभु के बच्चों पर वार नहीं हो सकता। ऐसी पुरुषोत्तम स्थिति बन गई तो प्रकृति भी आपकी दासी बन सेवा करेगी। तो आज बाबा ने प्रभु परिवार के भांति बनना या प्रभु परिवार के सदस्य बनने के तीन मुख्य मीनिंग या उसके उदाहरण हमको दिए हैं। सबसे पहले तो बाबा ने कहा कि प्रभु परिवार का बनना अर्थात प्रभु को अपना बना लेना। जो भाग्य विधाता है वो हमारा बन गया तो हमारे हाथ में जन्म जन्मांतर के श्रेष्ठ कर्म के आधार पर अपना भाग्य बनाने की लकीर आ गई है। लेकिन वो लकीर कौन सी है, वो कलम कौन सी है, वो कर्म कौन से हैं? वो है मर्यादा पूर्वक श्रीमत अनुसार जो हम कर्म करते हैं। दूसरा बाबा ने कहा कि अगर हम ऐसे कर्म करते रहते हैं और प्रभु परिवार का बने रहते हैं तो हम हर प्रकार के वार से परे हो जाएंगे। परिवार अर्थात माया के वार से परे। तो जो प्रभु के बच्चे हैं, जो श्रीमत पर चलने वाले हैं, माया उनको छू भी नहीं सकती। माया पहले ही हार मान के बैठी है, लेकिन क्योंकि हम अपने आप को भूल जाते हैं तो वो भी अपना दाव आजमाने के लिए आती रहती है। और जब हम माया के वार से परे हो जाएंगे, मायापति हो जाएंगे, तो हम प्रकृति पति भी बन जाएंगे। तो तीसरा बाबा ने प्रभु परिवार का अर्थ बताया कि प्रकृति भी उनकी दासी बनने के लिए तत्पर है। नई सतयुगी सृष्टि के अंदर प्रकृति भी हमारी दासी होगी और माया तो वहाँ पे आ ही नहीं सकती। तो बाबा ने इन सब का आधार बताया है आज स्मृति।
जैसे ही युग परिवर्तन हुआ, अर्थात हम स्मृति के आधार पर कलयुग से संगम युग पर आए, तो दुखों की दुनिया का हमारे लिए अंत हो गया। भले अभी बाहर देखा जाए तो दुनिया में कलयुग ही है, लेकिन हम बच्चे जो परिवार के अंदर हैं, इस स्मृति में हैं, हमारे लिए दुखों की दुनिया का अंत और सुखों के संसार की आदि हो गई है। तो इस माला का मणका बने रहने के लिए, इस सौभाग्य को और बढ़ाने के लिए यह स्मृति आज सारा दिन हम बनाए रखेंगे। ओम शांति।